एक गाड़ी थी और विदा जिसमें चार लड़की आये और मेरे सुरक्षा गाड़ थे वहाँ पर गेश से थे तो चार लोग मारने आते गाड़ी आती आपके लोग पर रहते गाड़ी का नंबर तक नहीं आ रहा है ऐसा कुछ पॉसिबल लग नहीं रहा है मैंने नगर निगम प्रसासन को हाइश कोड़ से नोटी देजवाया हूँ अच्छा मेरी गाड़ी चलती है तो लोगों के जलती है तो मैं क्या करूँ नमश्कार आप देख रहे हैं नवीन खबर मनोज राजपूत 36 गड़ में एक जाना मना नाव जिन पर कई बार अवयट प्लॉटिंग के आरोफ लगे है और हाली में एक आरोफ लगा है कि उनके स्टाफ ने बुझर्वकिसान के साथ मारफिट की और आज इनके लेओट पर इनोंने प्रेस वार्ता रखी उनोंने सारी चीजे बताई कि उनके साथ क्या क्या हुआ उनका यह कहना है कि उनके केंपस पर किसी अज्यात लोगों ने हमला किया इसका सिसेटी भी फुटेज भी है और आज प्रेस वारता में उन्होंने सारी गठा का विवरंड दिया चले इनकी प्रेस कॉंफरेंस देखते हैं कि उन्होंने अपनी इस वारता में क्या आप कुछ बताया मैं आपको बताना चाहरा था यह दिरा यह मार लेओट है और यह मार लेओट में पड़सो रात्री करीब 11 बच के 40 मिनिट में जो एक गाड़ी थी और विला जिसमें चाल लड़के आये और मेरे सुलक्षा गाट थे वहां पर गेट पे थ अब गेट खोला तो धक्का मार के गेट खोला जो सीसी केमरा में आप तक पोविट चुका है उसने जैसे बाहर निकला उसको सीसी केमरा पूरा पोटेज बता रहे कि इसको बहुत मारे इसलिए मेरे वहां पर जो गाड़ थी सुरक्षा प्यार में यह कर क्या नाम था प्या कई वर्तों से आपर पूरे दाड़ यहां पर केमपस में सुरक्षा के लिए लगा गया लेकिन एडिया बड़ा होने के कारण एक जगा एक अत्रित नहीं रहती और मेरा हमेशा प्रयास रहा कि मेरा कार्य च्छित्र में जो भी एक जगा इस्थाप बना हुआ है आप च्छा के दिष्टी में हो या मेंटनेस के दिष्टी में हो मुझे लगा कि इस बिलाई सर को बिलाई दूर्ग में जो मैं कालोणी बना रहा हूँ एक आओ यहासा है कि कालोणी का अच्छा निर्मान करूं और आप लोगों को मैं बताना यह चाहा रहा था कुछ दिनों से हैं जैसे मैंने अभी मेरा मवीस का जो टेलर हुआ जो गानियां गुम रही है प्रचार हो रहा है उसमें बहुत में जन मकाり आते हैं जो पीयार देता हैं उनके बिच में मिलना भी हो जाता है और मिलने के बाद बातचीत होता है और उनको यह भी पता है कि आप MR layout का मतलब honor है आप एक्तर है और इसने मुझे प्रेर मिलता है मैं बहुत उस्षाइक के साथ तर्टवियों के साथ मैं चर्चा भी करता हूं दो दिन पहले मैं उदर से आ रहा था डीपियस जो इसकूल है वहाँ पर चार मोटर साइकल से एक लड़के थे एक लड़के थे रोके और फिर तो मुझे लगा ठीक हो सकते मेरे मुवी आ रही है तो इसलिए वो रोके होंगे क करके अरे यह रोको करके जैसी रोका हमाया तो फिर मेरे को ना मालूम हो दारू पिये होए थे मस्ति किये होंगे मुझे लगा ठीक है तोड़ा मजात कर रहा होगा केमेंट से कर रहा होगा फिर गलता है तुमारे हीरोगी सब खतम कर देंगे बहुत बढ़ा उड़ रहा है तेरे बैपार में फिर हमको लगता है कि छोटी छोटी बाते ना हमको सामने रखना उचीत नहीं लगता यह बड़ा बेऊसाय कर रहा है बड़ी सोच के साथ अपन आगे बढ़ते हों हम ऐसा विवाद के स्थिकी पैदा नहीं करते हैं जब यह परसो गटना गटी जैसी अगर हाँ गाड़ी से आये और पोटेज बोन इसने देखे अभी तक से उनका कोई भी एकसर नहीं हुआ ताकि वो गाड़ी या तो टोल प्लाजा से आया होगा आप समझ लिजेगा वो लड़के इतना बाइवेद थे कि पुलीस वाले के साथ जाने के लिए कत्रार है थे वो लड़के बोना तेले को मार देंगे और आप पोटेज देदें देखे होंगे कि इस हब तक था हमारे पास पूरे केमपस में वाकी है क्योंकि मुबाइल के माध्यम से काल करने में समय लगता है तो उसने सबसे पहले वाकी को महाच से चील लिया गया ताकि वो वाकी में सारे चील संपर्क के एक साथ हो जाता है किमपस है तो वाकी को छील लिया ताकि संपर्क नहीं हो पाया और उसके जाने के बाद उसने नड़का वाकी खिया तब पोटेज तीम वहाँ पर सामीन हुआ मैं भी उस समय रात्री को में यहां पर रुका हुआ था मैं आन इस से विरोधी होंगे या मुझे ऐसा लगता है कि मिनी फिल्म प्रमोशन में उनको कहीं दिक्कत हो रहा होगा या धर्मा विरोधी होंगे ऐसा मुझे आसास होने लग गया और वाकी मैं आपको बता रहा हुँ कि छोटी-छोटी बाते बहुत सारी होती है क्योंकि बैपार तो काम कैसे करें लिए ये मेरा थौट था और इस थौट के साथ मैं सिर्फ अपना काम में फोकर करूँ ये अभी आपने बहुत बड़ा इसतर काम ने ग्रीन चोग में कारिकरम ब्रगर है जिसमें हिंदुत वोका है और ये अमारा सभाद गया कारिकरम में करने का और लोग सामिल डियो हो रहे हैं सभी संदर्टन का सहयोग मिला आप लोग वे सहयोग आजे भी मिला और अभी भी मिलेंगे मैं अपिछा करता हूँ प्रसासन से कि बड़ा इसतर का कारिकरम है सुरप्छा प्रदान किया जाए मेरे कारिक्षेत्र में अंतच्छेप कर रहे हैं उनके पर करवाई के जाए ताकि बड़ा दुर घटना ना हो सके इसलिए मुझे मजबूरन मुझे बताना पड़ा अज़र इस तरह की घटनाय नहीं होते यह मेरे साथ हवेसा कुछ न कुछ लगा रहता है केमपस में अभी आप कई लोग आते हैं केमपस में आते हैं वहाँ पर व्युवाद की स्थिक्या पैदा करते हैं नेकिन मैं अपने केमपस में किसी तरह से व्युवाद नहीं चाहता हैं यह मेरे सोच हैं और मैं आपको बताना यह चाह रहा था कि इसमें बारी सब्दा लिखने का एक उद्देश है हमारे चो 36 गड़ में जितने भी लोग हैं अ 36 गड़ का महसूण नहीं करते कि मैं 36 गड़िया नहीं हूँ या 36 प्रदेश्कर में और 36 गड़ को लोगों को सपोर्ट नहीं करते इस द्रश करता हूँ यह मिरी सोच है मेरी नहीं और आप देखने करने का मीला होगा कि हमारे लोकल लोग, मैं खास मैं 36 गरिया हूँ, मैं 10 साल से यहाँ पर एक बहुत सार बेजजत करने पटावित सन्निती यह लोग लगे रहें लेकिन मैं न जुका न रुका हमेशा चलता रहा एक इस्थान में बनाया मुझे इस बात की कोई संकोच नहीं बोलने में क्योंकि हकीकत पता चल जाता है अब ये राम राज्य आ गया राम राज्य में मुझे लगता है कि यहां पर तो रावार राज होगा नहीं और जो रावार राज होंगे वो उसका खतम अन्तुम पोई जाज है और मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ जब अभी अवारी मुझा बहुता है कि भाजपा की जो सरकार जब से आया और भाजपा की सरकार आने का बाद जो वाजपी में मुझे जिस नजर में मुझे देखने को मिलता था मतलब बोलते हैं गुन्दा करदी या बहुत सारी लोग गलब तरीके से हरकते करते थे वो कहीं कहीं सिमट चुके है मैं उनको बहुत बहुत धंडेवाद देता हूँ मेरा एक उद्दे से ये राजनितिक नहीं है कार्य छेत्र में जो भी छेत्र में समाजिक कार्य करते हैं संगठन काम करते हैं उनके साथ या सरकार काम करते हैं उनका हमें उनके साथ होना चीए उनके बारे में हमें को विचार करना चीए यह मेरे उद्धे से आए कि जन जन तक पहुचना चीए यदि मैं सुरक्षित नहीं रहूंगा मेरे कारेश इसना बड़ा है तो लोग सुरक्षित नहीं रहेंगी पेरी मोही आ रहे हैं मुझे अपनी टेम के साथ जाना होता है इस तरह की घटना है घट रहे हैं नहीं पता मुझे ये बुला कि लोकाल वाद चैटेस गड़िया चैट Watts गड़िया चर्फिस गड़िया कर कि तो अपने आपको स्बार रहे हैं तो क Zhong सबार 36 गड़ी है तेरे को हम देखते हैं तेरे जैसे लोकल वहाद को हम कैसे मतलब प्रही वड़े हैं कई सब्द है जिसकों मैं सामनी नहीं रख सकता मुझे उचीर भी नहीं रहते को आपको बताना चारा था देख लीजेगा आरे चेत्र जब भी आम काम करते हैं तो नगर रहता है यह आप सोचेंगे हम एक चोटी-चोटी चीजे को आम लेके अगर चलेंगे तो हम कारिया नहीं कर पाएंगी और एक भी मुझे पता है कार चार चेत्र को भटकाने के लिए दी किसी टिवी में जो आप रिकार्डिंग हुआ है किसकी गाड़ी है कितने लोग अब अब मतलब हमने शिकायत किया और इसकी साब को मैंने इसके पोटेज भी दिया और वो करवाई होगा किसकी गाड़ी यो पता चल जाएगा लेक्ता कि इस तर से आप मारूप लगा रहे है जिना माम आउम थे इस पो महराश पना मारे जा रहे हैं आपसे रह से नई आ रोप नहीं मैं आपको आरूप भी लगाऊंगा वेश्म परिवार के लिए मैं सुरक्षा के लिए मैंने गेट बना कर रखा है जहां से आवागमन आना और जाना रातरी 9 वजे के बाद मेरे पूरे सुरक्षा कर्मी आप ड्यूटी में रहते हैं और एक गड़न गेट को बंद कर देते हैं जो आना भी होता है वर जैंसी में तो उसको पूछते और जाने किये मैं सिर्फ अपने लिये नहीं मेरे कादूरी में पचास परिवार रहा रहे एक परिवार में तो चार सदस्य होगा तो दो सो लोगों की सुरच्छे की बात कर रहा हूं आपने अभी सहा कि भाजफा आने बाद फांसी आई है जश्ति आपने नहीं कांग्रेस तरह साथ पार्टियों सिर्फ पर फूरब रहा है जी नहीं मैं आपको बताना चाहरा हूं यह कारेश्चेतर मेरा है लोग तरह तरह की बदनाम करते अगर मैं कांग्रेस अन्यताओं को पैसा लगा होता मैं आपको बताना चाहरा था या उसकी सपोर्ट गुद हुआ रहा था तो इतनी बड़ी करवाई क्यों होता आप देखे होंगे इतनी बड़ी करवाई मुझे लगता कि 46 गड़ पे करवाई नहीं हुआ होगा मैं गलत नहीं था मैं आपको बताना चाहरा उसमें भी सडियंत्र थे, सडियंत्र रहा होगा, आज मैं बुनना चाहा रहा था, आपको बताना चाहता हूँ कि नगर निगम में फ्याड नहीं होता, मैंने यहाँ पर अवेदरुप से लोग भोशित किये थे, मैं अपने फंद से मैंने रोड बनाया, अपने फंद से नाली आपको यह चाहता हूँ कि सरकार जो सरकार के पास समझाते कि आप इसमें आपर सयोग कीजिए, डेवलप्मेंट कीजिए, सारे चीज कीजिए, जब सरकार नहीं कर पा रही है, तो मुझे लगता है कि सयोग करना से यह आम पपलिक निवास कर रहे हैं, लजिस्ट्री करवाय डावर्शन हुआ, पाइनेल्स हो गया, सीपक छवी खराब करने के लिए किया गया है, अगर गलत होता, तो आज यहां पर करीब देड़ सो परिवार मकान नहीं बनाए होते, तो मुझे वो अधर होता, मैंने नगर नीगम प्रसासन को हाई कोट से नोटीस देजवाया अगर गलत होता तो प्रसासन को, अगर गलत होता तो फेपर में सो करे, अगर आपको बताया कि यह रोड गेड गलत जगह था, यह गौर्मेंट की जगह था, वो भी बता दे, चोड़नेक पने नोटीन दिये थी व्याथों में, देखी आपको बताना चाहता हूँ, उस समय क सरकार थी, मैंने आपको बताया, यहाँ पर मैं फुस्टपाल्टी की बात कुई कर रहा हूँ, यह दलबदलू की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं हमेशा डट के लड़ता रहा, पहले में लड़ाओं, अपनी लड़ाई मुझे दस तल तक में लड़ता रहा यहाँ पर, और इ 36 गड़िया है, जो पैचान मना लिया है, और जो पैचान मनाता है, उसको पुचलने की प्रयास करता है, हर निति से, प्रसासनीक रूप से, सांट गाट पे, यह किसी के रूप से अफ़ा फैलाते हैं, आज भी लड़ता है, आप देखने हैं, मैंने आप लोगों को इसलिए पुलाने का एक मेरा मकसद था, कि आप देखने हैं, कि आज चार बेरती आके, गेट पे गाड़ी आके, आज इस्टिक राट लेके आके, अगर गेट खुला नहीं होता, तो केमपस में आता, और केमपस में आता, आज मैं यहाँ पर आपके सामने में सुरक्षित नहीं होता क्या इसमें क्या समझें, क्या साजिस नहीं समझें, मैं दो बोलता हैं, इनके ओपर करवाई की जाए, कौन सी गाड़ी आई, कितने लोग होंगे, तो पता चाल जाएगा, ठोल प्लाजा से मैंने मेरे लड़के दर डरे हुए थे, आज भी वो गाड़ में आया नहीं, मैं उनको बोला, प्लिस वाले उनको सायोग किये, मेरे सापाटी भाई लोग आए, सायोग किये, उनको ले जाता हस्पिटर ले गया, जहां पर वहाँ उनको बहुत चोट लगे हुए थे, उनके जिसने मेरे रिसीव नहीं देए, आपके नामें पाया रही शी ने किसान पो आपने मारा थे, इधर जुनिये, अगर मैंने उनकी दूचना आप कल्प प्रकासन भी वहा था, आपने देखे होंगे, उनके बारे में बता दिया, यदि मैंने आपको बताया कि बार बार, बार मनुझ राजपुत को टार्गेट बनाने का कुद्धिस था, कि मैंने देनिक दासकर में उसका खंडन किया, बताया, वोच किसान था, यदि परवारिक मामने को अगर कोई भी व्यक्ति उसको केप्चर करके, मनुझ राजपुत की छवी को अगर डिस्टर्ब करने के लिए प्रयास करेगा तो बहुत कुछ है, वो वीडिया, वो तो पुलिस था रही कि उपएते मांगने आया था, आपने लिखा था, आप उनके वारे में निचार कीजे, समझे, मैंने तो कल भी पुरव उसका निरन दे दिया था, कि वो ब्यक्ति खितान था, क्या थे, पुलिस ल पुरी टीम कैसे आये थे, कैसे आये तो पुटेज मेरे पास है, आपको दिखा सकता हूँ, उसके बाद अगर मैं चाहता, तो मैं ठाना गया था, टी आई सापको, उनके पूरे उसने आहां के धंकी दिया था, उनके विरन मैंने सायद आप लोगों मेंसे से किसी किसी को दि लिक वाया जब उसमें पूरा विवरन अब बोलेंगे तो मुझको वायरल में आपको कड़ सकता हो अपको सुना के आज इस तरह से आप पुरूप की बात की बात कर रहा था उसने वियुरन आप अस्थोमनी बात है कि रिकार्डिंग यह बोलता है कि आऊंगा तुमारे आफि इसे वीडियो में आपको सुना सब्सक्राइब, मैं तो लोकल 36 गडिया हूं, पानी नहीं हुआ है। पर मैं जो दोसन वाद भाद पहला है। 36 गडिया भाल प्यारिया तो सब एक है नहीं है। आपको बताना चाह रहा हूं, बेरी बाद सुनिया, यह दिखी लोगों की रही है। मजलब फिर क्या हो बस यहां जो रहना तो सब्सक्राइब, मैं तो देखिए, सबसे पहले तो मैं आपने 16 गड़ को बहुत प्रेम करता हूं। आपको बताना चाह रहा हूं, मैं मुझे जानकारी उसके बारे मैं आपको बताना चाह रहा हूं। मेरा जन्म इस्थल है, मेरा कर्म बुमी है, आज भी देख लिजेगा, आज मैं बीडर के रूप में तो बाद हुआ। मैं समाजिक रूप से आज ही छेत्र में जो हो सकता है, मुझे बताने की जरूरत नहीं है, आप कुछ निजेगा और जानकारी मैं समाज सेव का पहने भी हमें से अफर छेत्र में आगे बढ़ चड़ के हिस्सा लिया और आगे मैं भी ले रहा हूं। यह मेरा उद्देश कभी नहीं रहा कि लोकल वाद या बाहरी वाद को मैं तुम्हों को गेप करूं। तो टाप प्राइटी तिने स्वियार की बढ़ाने के ऐसा यह सब साम जाम आपके दोरह किया जा रहा है। आप अगर आपको ऐसा लगता है तो आप भी आया है ना गारी में पुटे जाया है और उनके जो आये होंगे तो पुलिस तो पगए। मैं से कई सारे कीस आते रहता है कि पहले फेंग को जीट कराने के लिए बिवादी तरवाद हो या खुद बिवादी फोदा हो और आपकी प्रियोवी आने वाली है तो चत्रिस गड़ में आपको लगता है कि सब से टॉप रेक्टिंग वाली स्ट्वीर मुवी ने हैं देख जा रहा था मैं सबसे ज़्यादा विवादी तूंग फुरह इस दूर बिलाई चेत्रह में प्रियल इस्टेट में आपको मीडिया का माध्यम से बताना चाह रहा हूं लोग ब्लें क्या-क्या नहीं करते थे दस्साव से कि यह वेद प्लाटिंग है या टाउन इन कंट्री प्लाणिंग नहीं होगा या दावर्सन नहीं होगा या मकान नि करेगा या पर्मिसन नहीं मिलेगा सारे चीट किसी से चुपने की जुरहत ने मैं आपके सामने में बात कर रहा हूं लेकिन सहयोग की बात हुआ, आज सच्चाई सामने आ गया, आपकी छेत्रे में देख लिशेगा, जो अब तक दूर के विलाए में जो डौलप्मेंट नहीं हुआ, मैं एक आओ के साथ मैंने पूरा एक छेत्रे के में डौलप्मेंट किया, विवाद बढ़ाने से नहीं, लोग सोचते हैं तो, लोग जिनके अंदर में भाव आता है, कि वादित है, सुपर हिर्ट के कारण में देखना चाह रहा हूं क्या, मैं वैसा नहीं बोल रहा हूं, मेरा बोलने का एक गुद्देश से वो चीज नहीं है, मैं अपनी सुरुक्षा, आप बताएए, इतनी बोला, जिस सर से मुझे मान सम्मान अपनी पैचान बना है, ये बात में बहुत बार बोल चुका हूं, मैं उस सर को मैं देना चाहता हूं, किसी ना किसी रुप में देता ही हूं, आपको दिखाया न, आपको दिखाया न, आप मेरे वाटसाब में तो आगया, आपके पास दिख लिजेगा, मैं तो बलता हूं, जो चीए मैं भाई यार के लिए मैं तयार हूं, उनके ओपर जो करवाई होगी, अब लोगों की मानसिक्ता सब कर सोचने का तरीका अलग होता है, कोई बोलेगा अपने लेयोट को सुपरेट बनाने के लिए होगा, कोई लोग बोलते हैं, आध्यात्मी कामर ये कर रहा है, तो सुपरेट बनाने के लिए होगा, और आपको बताना ये चाहरा हो, आप सभी को बताना चाहरा हो, तो मेरी अगर मानसिक्ता ऐसा होता, आप देखे होंगे, अब मैं फिर वार्फस आता हूं मुई में, मेरे अगर मानसिक्ता होता है, कि 36 गड़ी में, जो रिकवरी की बा आता है, जो उसमें खर्चा कर ले, मैंने वला कि 36 गड़ में, जो फोल रहा है, मेरे साथ मेरा जो इस्टोरी है, और बच्चों का जो युवा सत्ती है, युवा लोग है, वो मोटीवेट, वो, इसलिए मैंने इस मुवी को बनाया, इस रिकवरी की बात नहीं, आज देख ल दिखाने का मक्साद है कि बच्चे आज युवा सकती है, उनको ना लगे बिरुजगार है, हमारे साथ क्या होगा, आप भी मुई देखिए, आप भी मनुज राइट पुझ जैसे, दस गुना टेक्नोलाजी से आगे बढ़ चुके हो, बहुत आगे बढ़ सकता, यही है मेर पुलिस देखिए, बस परमान ठीए, नहीं नहीं, मैं आप तो बताना चाहरा था, हमारे कारिकरम को है, हमने सारे चीज मैंने रसासन से मैंने आउबश करता दिया है, इस पीके अपनी मेरे उनके साथ बाचित नहीं होती तो आरिकरम मैं हमने रूप रेखा देए, तयार र प्रसासन के पास इतना बन नहीं रहेगा, कि मेरे लिए बन लगा दे, मेरे केमपस में आरेडी सुरक्षा के द्रिष्ठी से गाड है, मेरे तीम है, मैं बुलना यह चाह रहा था, कि बड़ा कारिकरम होने वाला है, धार्मी कारिकरम हो रहा है, जिसमें बाधा उत्पन ना क करें, जब किमपस में कर सकता है, तो बना कारिकरम कर रहा है, उसमें बाधा ना डाले, यह मेरा सोच है, ठील कहा कि बाहरी है, और मिद्धी छत्यडिया जो रहते हैं, सब तो 36 गड़ को प्यार करते हैं, नहीं नहीं, मैंने आपको बताना चाह रहा हूं, बहुत लोग आप जब भी देखे होंगे, आप मेडिया के माध्यम से देखे होंगे, इंडिया में रहता हैं, और बाहर का पाकिस्थान, जिंदाबाद, पाकिस्थान, जिंदाबाद, यह नारा अपने सुने होंगे, इस से कौई नहीं फरत पढ़ता कि कौन क्या सोचता है, लेकिन होगा अच्छा मेरी गाड़ी चलती है तो लोगों के जलती है तो मैं क्या घरूआ